हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल में। आज हम बनाने जा रहे हैं आलू की गर्मा गर्म कचौड़ियाँ। तो आइए बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम यहाँ पर कुछ खड़े मसालों को ड्राई रोस्ट करेंगे, जिसमें मैंने थोड़ी सी लाल मिर्च ली है, साबुत धनिया, काली मिर्च और ज़ीरा। इन सबको हम अच्छे से ड्राई रोस्ट कर लेंगे दो से तीन मिनट के लिए, या जब तक इनमें से एक अच्छी सी खुशबू नहीं आती तब तक। तो तीन मिनट के बाद इसमें से एक अच्छी सी खुशबू आने लग गई थी। उसके बाद मैंने इसमें ऐड करी है हींग। अब इन सभी चीज़ों को हम मिक्सी में ग्राइंड कर लेंगे। हमें इसे काफ़ी मोटा ही रखना है, दरदरा सा ही पीसना है आपको इसे। अब यहाँ पर मैंने कुछ उबले हुए आलू लिए हैं, जिन्हें मैं हाथों की मदद से मैश कर रही हूँ। तो सारे आलूओं को हम अच्छे से मैश कर लेंगे अपने हाथों की हेल्प से। उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे, यहाँ पर मैंने ग्रीन चिलीज़ को बारीक कट कर लिया है, ये ऐड कर देंगे हम। अब हम फ्रेश कोरिएंडर लीव्स ऐड करेंगे इसमें काफ़ी सारी। तो ये देखिए इसमें क्या काफ़ी सारा हरा धनिया। अब इसके बाद जो हमने मसाले अभी ड्राई रोस्ट किए थे वो हम इसमें ऐड कर देंगे। अब हम ऐड करेंगे सॉल्ट, थोड़ा सा रेड चिली पाउडर कलर के लिए, और अब इन सभी चीज़ों को हम बहुत अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो आप अपने हाथों की हेल्प से इन्हें अच्छे से मिक्स कर लीजिए। तो ये अच्छे से हो गया है मिक्स। अब चलते हैं आटे की तरफ। ये मैंने आटा, जैसे हम पूड़ी का आटा गूंदते हैं वैसे गूंदा है। थोड़ी सी अजवाइन, एक चम्मच घी और नमक डाल के एक टाइट सा डो हम तैयार कर लेंगे और उसके छोटे छोटे ऐसे लोई बनाकर, ये देखिए मैं आपको दिखाती हूँ, इसको थोड़ा सा हम बेल लेंगे और इसके बाद हम अपनी स्टफिंग इसमें ऐड करेंगे। ये हमने डाली अपने आलू की स्टफिंग इसमें और अब इसे कॉर्नर पे से पकड़ के हम फोल्ड कर देंगे अच्छे से। आप देख सकते हैं मैं किस तरीके से कर रही हूँ, आपको बिल्कुल ऐसे ही करना है। इससे आपकी कचौड़ियाँ बिल्कुल भी फटेंगी नहीं। तो ये देखिए, अब इस पर थोड़ा सा आटा लगाकर हम इसे फिर से बेल देंगे। बहुत ही हल्के हाथों से आपको इसे बेलना है, ज़्यादा प्रेशर से नहीं बेलना है, अदरवाइज़ ये फट जाएंगी। तो ये देखिए हमारी कचौड़ी बनकर हो गई है तैयार। आपको बाकी भी ऐसे ही बेल लेनी है। ये देखिए हमारी कचौड़ी बनकर बिल्कुल तैयार है। अब फिर से मैं एक बार और दिखा देती हूँ आपको। हमने एक लोई ली है, उसको थोड़ा सा बेल लिया है, उसमें फिर से अपनी स्टफिंग फिल करेंगे और कोने से इसको पकड़कर पूरा फोल्ड कर देंगे।
ये मैंने कर दिया है फोल्ड। वापस इस पर थोड़ा सा आटा लगाएंगे और इसे अच्छे से बेल देंगे। दोस्तों, ये जो कचौड़ियाँ हैं बहुत ज़्यादा टेस्टी बनती हैं और इन्हें बनने में भी ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। तो ये देखिए, इसे हम ऐसे ही बेल लेंगे बहुत हल्के हाथों से। तो ये हमारी दूसरी कचौड़ी भी बनकर तैयार है। ऐसे ही हम अपनी बाकी की सारी कचौड़ियाँ बेल लेंगे। अब चलते हैं कढ़ाई की तरफ। यहाँ पर मैंने ऐड किया है तेल इसमें और ये तेल हमारा अच्छे से गर्म हो चुका है। अब इसके बाद डाल देंगे अपनी कचौड़ियाँ एक एक करके इसमें। इन्हें आपको मीडियम फ्लेम पर ही फ्राई करना है अच्छे से। बीच बीच में हम इन्हें थोड़ा थोड़ा चलाते रहेंगे और जो गरम गरम तेल है इसके ऊपर भी डालते रहेंगे ताकि ये ऊपर से भी अच्छे से पकती रहे। जितनी आपकी कढ़ाई में स्पेस हो आप उतनी ही तले, एक बार में ज़्यादा ना डालें। अब ये एक साइड से कुक हो गई है, हमने इसे फिर से पलट दिया है और जब तक इस पर एक अच्छा सा गोल्डन ब्राउन कलर नहीं आता हम इसे पलट पलट कर सेकते रहेंगे। तो गाइज़, आपको कचौड़ियाँ खाना पसंद है या नहीं, आप मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। और जब भी आपका दिल चाहे, चाहे ब्रेकफास्ट में, लंच में या डिनर में, आप इसे बनाकर खा सकते हैं। काफ़ी अच्छा ऑप्शन है और आपके घर में सबको पसंद भी आएगा, क्योंकि मेरे घर में तो काफ़ी पसंद करते हैं लोग कचौड़ियों को। और देखिए, बातों ही बातों में हमारी कचौड़ियाँ भी बनकर तैयार हो ही चुकी हैं। तो बस अब ये रेडी हैं सर्व करने के लिए। तो अब हमारी कचौड़ियाँ हो चुकी हैं सर्व करने के लिए रेडी। तो चलिए इन्हें कर लेते हैं सर्व। तो ये रेडी हो गई भाई हमारी गर्मा गर्म कचौड़ियाँ। सर्दी में इसका मज़ा ही कुछ और है। आप भी बनाइए, ट्राई करिए और इसे एंजॉय करिए। तब तक के लिए मैं जा रही हूँ अपनी कचौड़ियाँ खाने। And thanks for watching my video.